हेलो दोस्तों, आज हम मैथ का Indices चैप्टर करेंगे और पूरा समझेंगे कि Indices मैथ में Indices का मतलब क्या होता है और इन चैप्टर में क्या क्या है। तो introduction to indices. Any expression written as any expression written as a की power x equal to n is is defined as variable a raise to the raise to the power और इंडेक्स। power और इंडेक्स का मतलब सेम ही होता है ऑफ the variable x, यानी a raise to power x, a raise to power x where n is where n is called the argument और आउटपुट। या कहने का मतलब ये है, अगर हम exponent फॉर्म अगर आपको नहीं पता है तो कोई भी इक्वेशन ए के power x equal to n अगर ऐसी हो तो उसे हम exponent या एक्सपोनेंशियल फॉर्म कहते हैं। तो अगर हम जैसे कि कोई भी इक्वेशन ए के power x equal to n है तो यहाँ पे जो ए होगा उसको हम बेस कहते हैं, a is called the base and x जो होता है उसको हम is called the power index x और exponent ऑफ ए। यहाँ पे जो power में एक्स होता है उसको हम power कहते हैं, इंडेक्स कहते हैं और exponent कहते हैं, power इंडेक्स और exponent. और जो एन होता है उसको एन जो आउटकम निकलता है उसे n is called the argument, argument कहते हैं और आउटकम कहते, आउटपुट कहते हैं। ठीक है, एन जो एन, एन को हम आर्गुमेंट और आउटपुट कहते हैं। और Indices का मतलब क्या है, जिसके जो plural form of index, index यानी power, the plural form of index is called indices. Indices का जो प्लूरल फॉर्म है, उस इंडेक्स का जो प्लूरल फॉर्म है उसे Indices कहते हैं। तो Indices मतलब power एक्स, एक्स जो power में है ना उस, उसी को Indices कहते हैं। Definition of index, definition of index और Indices. A, a number और ए वेरिएबल में have an index, index यानी power, index of a number और a variable is a is a value that is raise to the power of the variable. Variable जो हमारे यहाँ पे ए है, indices are variable indices are also known as power और एक्स, और एक्सपोनेंट्स। जो हमने बताया था कि Indices जो है उसे power और एक्सपोनेंट्स भी कहा जाता है। और it shows the number, it shows the number of और number of time a given number, a number of time a given number has to be multiplied. जैसे ये, ये, ये जो हमारा exponent फॉर्म है ये बताता है कि जो ए ए जो हमारा नंबर है वो कितनी टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है, जो एन दे रहा है। तो ए को हम अगर एक्स टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें एन मिलेगा। अगर इसे हम और समझे तो it is it is represented in the form जैसे कि एक ए, ए की power x equal to a into a into a into into a x times. जैसे कि अगर यहाँ पे ए की power टू होगा तो टू टाइम्स ए को इंटू करेंगे, तो यहाँ पे a a into x times होता है। तो here a is the base and x is को x is and x is the index और power. तो यहाँ पे जो हम ए तो हमारा बेस है और इसको एक्स टाइम हमने इंटू किया है, तो एक्स जो है हमारा वो power, इंडेक्स और exponent वही है, तीनों एक ही मीनिंग है। तो यही है। तो Indices का मतलब होता है अगर कोई भी इक्वेशन है उसकी अगर power, जैसे कि कोई भी इक्वेशन है ए की power एक्स, यानी किसी की भी इक्वेशन में अगर power है और उसका आउटकम निकल निकल रहा है एन, तो उसे हम एक्सपोनेंशियल और exponent फॉर्म कहते हैं। और इस, इसी में जो Indices का मतलब होता है, यानी इंडिस का पूरा रिलेशन ही होता है power से। Power यानी इंडेक्स और इंडेक्स मतलब Indices. इंडेक्स का plural form, plural form index का प्लूरल फॉर्म Indices है। तो यही होता है Indices. जो हम मैथ में Indices का मतलब होता है कि power, how how to solve power equation, this those type of equation that contains power in mathematics. और Indices के कुछ लॉज होते हैं, Indices के कुछ लॉज होते हैं, उसे उसे हम फॉर्मूलाज भी कहते हैं। जैसे कि ए की power अगर x है तो इंटू ए की power x into में ए की power y equal to हमें इस तरह लिख सकते हैं a x plus y, a x plus y. और अगर ए ए की power एक्स अपॉन में ए की power वाई है तो हम इसे इक्वल टू इस तरह लिख सकते हैं ए एक्स माइनस वाई। और इस इसे और देखें तो ए की power एक्स है और ए की power माइनस वाई है तो इसे हम लिख सकते हैं ए एक्स प्लस वाई। और ए की power माइनस एम है माइनस एन है तो इसे हम लिख सकते हैं वन अपॉन में ए प्लस एन लिख सकते हैं। तो आप तो जानते हैं कि अगर हम जो power में होता है उसे अगर हम एक ही इसे नीचे शिफ्ट करेंगे तो ये साइन नेगेटिव साइन चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे भी वो नेगेटिव साइन चेंज हो गया है, तो ऊपर आया तो ये ए ऊपर आया तो प्लस हो गया है। तो अगर हम एक तीसरा लॉ ये है, कहता है कि ए के power एक्स है और ब्रैकेट में whole power whole power y है तो इसको हम ए की power एक्स वाई कह सकते हैं। और चौ, चौथा चौथा लॉ ये कह, तो चौथा लॉ ये कहता है कि एक अगर किसी भी की power, किसी भी इक्वेशन की power अगर ज़ीरो है तो इसका जो वैल्यू होगी वन होगी। जैसे ए की power अगर ज़ीरो है तो इसकी वैल्यू वन होगी। और अगर ए की power एम है तो हम इसको वन बाई ए की power माइनस एम लिख सकते हैं, जो मैंने कहा था कि नीचे आने पे साइन चेंज हो जाता है, power की power की साइन चेंज हो गया, ए की power माइनस एम हो गया है। और अगर ए की power माइनस एम है तो अगर इसको अगर हम नीचे लाएँगे तो ए की power एम हो जाएगा। Here a not equal to zero, क्योंकि अगर ए अगर यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा तो ये not define हो जाएगा, तो इसलिए हियर यहाँ पे ए ए की जो वैल्यू होगी वो ज़ीरो नहीं हो सकती। और सिक्स सिक्स लॉज ये है कि अगर एन रूट्स एन रूट्स यानी टू रूट्स थ्री रूट्स हो गया, जो भी एन रूट्स ऑफ एक्स की power एम इक्वल टू हम इसे इस, इस, इस तरह लिख सकते हैं एक्स एक्स की power एम अपॉन पे एन। और अगर एक्स की power एम अपॉन में एन है तो इसे हम इस, इस तरह से भी लिख सकते हैं एक्स एक्स की power m whole whole bracket one by n. और इसको हम और सॉल्व करेंगे तो इस तरह भी सकते हैं रूट एन एक्स की power एम। और सातवां लॉ ये कहता है कि एक्स की power एम है और वाई की power भी एम है तो हम इसको एक्स वाई की power होल power एम लिख सकते हैं। और अगर एक्स की power एम है और अपॉन में वाई की power एम है तो इसके एक्स वाई एक्स अपॉन में वाई का होल power एम लिख सकते हैं। और आठवां लॉ ये कहता है कि एक्स की power एम है एम इक्वल टू वाई की power एम एम है तो x then x equal to y होगा। कहने का मतलब यह है कि एक्स की power एम एम है और वाई की power भी एम है तो एक्स और वाई इक्वल होंगे, एक्स इक्वल टू वाई। और दूसरा लॉ है कि एक्स की power एम है इक्वल टू एक्स की power एन है, then then either m equal to n, तो एम जो है एन के इक्वल होगा या फिर एक्स एक्स जो है एक्स की वैल्यू वन होगी। एक्स की power एम है और इक्वल टू एक्स की power n, then either m equal to n और एक्स इक्वल टू वन। और नौवा लॉ ये कहता है कि एक्स की power एम अपॉन में एन है तो then N upon में एन इक्वल टू वाई है तो then y x equal to y की power एन अपॉन में एम है। जैसे कि एक्स की power अगर एम अपॉन में एन है तो एम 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 अपॉन में एन इक्वल टू वाई है तो हम इसी को अगर वाई वाई के power चढ़ाएँगे तो एक्स इक्वल टू power का उल्टा रिवर्स हो जाएगा, एन अपॉन में एम हो जाएगा। एक्स अगर ये इसके इक्वल है, कहने का मतलब है एक्स की इस वाई इस तरह के इक्वल है तो एक्स इक्वल होगा इसके। और सिक्स जो है हमारा इस, इसी का अगर और तरह और दूसरे तरीके से अगर सिंप्लीफाई करके देखेंगे तो एक्स की power एम बाय एन है तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं एक्स की power one by n whole whole bracket power m equal to root n n root n x whole bracket m. इस तरह से सोल्व कर सकते हो जो हमारा सिक्स वाला था। Thank you and subscribe my video. तो Indices का सीधा मतलब होता है power, how to solve those type of equation that contains power. जैसे कि इसमें power एक्स है वाई है तो सारे पावर्स वाले जो होते हैं Indices का मतलब ही होता है power.
Power. तो how to solve power power type of question. Thank you and subscribe my video.